दोस्तो आईपेल की सबी 10 टीमें आउक्षन की प्लानिंग करने में चुट गई है टीमों को कौन कौन से कलाड़ियों को रिलीज करना है और कौन से कलाड़ियों को अपनी टीम में बनाये रखना है इस पर मंतन जारी है पंजाब किंग्स भी रणीतियां ताया कर रही है आज की इस वीडियो में बर्ल्ड कप 2020 में सांदर पर्पॉर्मेंस करने बाले वो टॉप तीन कलाड़ियों आपको बताने बाले हैं उन टॉप तीन कलाड़ियों की जिनने पीबी केसे टारगेट करेगी तो पहले कलाड़ियों जिनने ऑउक्षन में पंजाब टारगेट करेगी बोहें रचिनरबंदरा न्यूजिलेंड के रचंदर बंदरा एक स्पिन ओल लाउंडर है और जिस अंदाज में भी बल्ड कप में बल्ले बाजी कर रहे हैं उससे लग रहा है कि उन्हें बारती पिचे रास आ रहे हैं इसलिए आई पेल टीमों की नजरे इस खलाडी पर है पंजाब किंग्स को एक बेतरीन ओल लाउंडर की सकता जरुवत है एक ऐसे ओल लाउंडर की जो टॉप ओर्डर में आकर रन मनाने के साथ साथ अच्छी गेंदबाजी कर बिकिट भी चटका सके और रबंदर पंजाब के इस जरुवत को पूरा कर सकते हैं बल्टकप 2023 में रचंदर बंदरा ने 9 मेच केले हैं जिनमें उन्होंने 523 रन मनाये हैं इस दोरान उनके बल्ली से 3 सेंचुरी और 2 हाफ सेंचुरी निकली हैं साथ ही उन्होंने गेंदबाजी में 5 बिकिट भी चटकाए हैं इसलिए इस परपॉरमेंस को देखकर पंजाब किंग्स आसानी से उन पर 8-10 करोर रूपे कर्च कर सकती है उसके बाद दूसरे कलाडी जिन पर पंजाब दाउं लगाएगी बो हैं दिलसान मदुसंका स्री लंका की युवा तेज गेंदबाज दिलसान मदुसंका ने पिछले साल T20 में डेब्यू किया था इस तोरहन उन्होंने अपनी गेंदबाजी से गहरी चाप चोड़ी थी बारत में खेले गया बल्लिकप 2023 में भी दिलसान मदुसंका का जलबा देखने को मिला उन्होंने सांदर बॉलिंग करते हुए किस बिकट अपने नाम की जिसमें एक बार पंच और एक बार चार बिकट लेने का करनामा भी किया वहीं बल्लिबाजी की बात कर आैं तो मदुसंका ठीक टाक बल्लिबाजी कर लेते हैं जिसका पाइदा पंजाब की टीम को IPL 2024 में मिल सकता है अकर नीलामी में पंजाब उन्हें खरीदने में सपल हो जाती है। उसके बाद PBKS के टॉप तीन टारगेट में तीसरे कलाड़ी होंगे डेरिल मिचेल। PBKS के पास अपने लाइनप में एक एटर की जरुवत है जो कि डेरिल मिचेल इस कमी को पूरा कर सकते हैं। मिचेल सेलेंका के बानुकर आज़ पक्षे के बड़िये रिप्लिस्मेंट हो सकते हैं। टॉप ओडर में वेटिंग करते हैं और सेज के इंदबाजी भी कर लेते हैं। 2023 के ओक्षन में अंसोल्ड गए थे लेकिन सबार बल्ड कप में जैसी पर्पॉर्मेंस भी दे रहे हैं उसे देखकर कई टीमें उन पर दाउं लगाएंगी। बल्ड कप के नो मैचों में डेरल मिचल ने 418 रन वनाए हैं। बारती पिचों पर भी बड़ी बल्ल लवाजी कर रहे हैं। इसलिए पंजाब की टीम उन पर बड़ी रकम खर्च कर सकती है। तो दोस्तों ये हैं वो तीन कलाड़ी जिन पर पंजाब किंग्स ओप्सन में बड़ी बोली लगाने के लिए तयार है। आपके साबसे इन तीन में से किस कलाड़ी को पंजाब को खरीदना चाहिए। हमें कमेंट कर जरूर बताएं। अभी के लिए बसत ना ही। पंजाब किंग्स और आईपेल से जुड़ी ऐसे ही अपडेट पाने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब जरू करें। थैंक्स पूर बॉचिंग।